हेलो फ्रेंड, आज मैं सुर्जने की फली की सब्जी बनाने जा रही हूँ, मैंने यह साथाथ सुर्जने की फली ले ली है, हरी हरी, उसे हम छोटे छोटे चुटे टुकडों में छीलते हुए इस तरह काट लेंगे, यह हमने साथाथ फली काट ली, अब इसे बॉइल करेंग कि और आधा ग्लास जीतना पानी डालेंगे और इसे बॉइल करने रखेंगे दस मीट के लिए हमने गेश चालू किया है इस पे सब्जी रख दी है अब इसे दक के दस मीट बॉइल होने देंगे तब तक हम टमाटर काट लेंगे हम तब तक दो ये बड़े टमाटर लिए हैं और इसे हम बारिक काट लेंगे भोके अच्छे से लिये हुए है इसे इस तरह एकदम बारिक बारिक छॉप करेंगे हम क्योंकि टमाटर की सुर्जनी की खटी मिठी सब्जी बनाने जा रहे हैं इस तरह हमने पूरे दो टमाटर अच्छे से काट लिए हैं अब हम एक कडाई ले लेंगे उसमें हम छोटे तीन चम्मच जीतना तेल डालेंगे इसमें ज्यादा तेल नहीं डालना है इसमें हम थोड़ी हींग डालेंगे अरे गेस की फ्लेम हाई है थोड़ा तेल हो जाने के बाद हम इसमें जीरा डालेंगे मैंने इसमें आदा चम्मच जीतना जीरा डाला तेल हो गया हिंग हमारी और पाउ चम्मच जीतनी हल्डी डाली अभी जो हमने टमाटर चॉप करके रखे थे हमारे चम्मच इतना ही इसमें हम नमक डालेंगे तो कि सुर्जन इसकी फली का नमक हमने बॉल समय के टाइम डाला है तो यह मैं आदा चम्मच नमक डाल रही है और इसमें एक चम्मच धन्या जीरा पाउडर और आधा चम्मच दिखनी में लाल मेट्च डाल रही है इसमें कोई भी पाने डालना नहीं है एकदम अभी हमारा लो फ्लेम में इसे पकने देंगे इसे हम ढ़कतन से ढ़क देंगे इसे 10 मिट तक हम पकाएंगे अभी हम सुर्जन इस पली को चेक करते हैं यह 10 मिनिट हो गया देखिए यह एकदम अच्छे से पक गई है इसे बाहरी आपने बॉइल करना है यदि पूकर में किया तो इसके सब काड़ी अलग-अलग हो जाएगी इसे इसी तरह से बॉइल करना है और अब हम गेस बन करेंगे अब हम टमाटर चेक करने जा रहे हैं यह टमाटर अब हमारे अच्छे से पक गए हैं एकदम अच्छे से बॉइल होके एकदम मैस हो रहे हैं तभी हम यह सुर्जने की फली जो बॉइल करके रखी है उसे पानी के साथ इसमें डालना है इसलिए अब इसे कम पानी में ही बॉइल कीजिए इसका पानी थ्रो नहीं होना चाहिए अब इससे हम अच्छे से इसमें चला लेंगे हमने इसमें टमटर के हिस्से के सब मसाले डाले थे अब सुर्जने की फली की इससे कम है पाव चमच हल्दी एक चमच धन्या जीरा पावडर और थोड़ी सी लाल मीर्च डाल रही है इसमें नमक तो हमने डाला हुआ है अब हम इसमें तीम छोटी चमच सक्कर डालेंगे आप चाहे तो इसमें गूड़ी डाल सकते हैं और यह सब अच्छे से हम चला लेंगे इससे अच्छे से बॉइल होने देंगे थोड़ा फास्ट गेस में यह हमारी सबजी खाने के लिए एकदम तयार हो गई है इससे थोड़ा और मिक्स कर लेंगे यह खटी मीठी सबजी इखाने के लिए बहुत अच्छी लगती है इसे हम अब केश्टोल में सर्विस टेबल सर्विसिंग के लिए निकाल लेंगे यह हमारी खटी मिखी शुर्जने की फली की सबजी तयार हो गई है इसे मैंने केस्ट्रोल में निकाला है मैं सुधा कीचन से सुधा शाह बोल रही हूँ धन्यवार